हेलो एवरिवन, वेलकम टू मैं चैनल एनके एजुकेशन, मेरे यूट्यूब चैनल पर आप सभी का बहुत-बहुत स्वागत है राष्ट्रिय पात्रता परिक्षा, नेट की तर्ज पर ही बिहार पात्रता परिक्षा ये बैट का आयोजन किया जाएगा सहायक प्रोफेसर की न्युक्ति के लिए विकेंसी आने वाली है, जिसका विज्यापन एक-दो दिन में रिलीज कर दिया जाएगा और आप सभी को देखने को मिल जाएगा सहायक प्रोफेसर की न्युक्ति को होगी बिहार पात्रता परिक्षा राजे के विश्विद्यालियों में सहायक प्राध्यापकों को न्युक्ति के लिए राष्ट्य पात्रता परिक्षा नैट की तर्च पर बिहार पात्रता परिक्षा बैट आयोजित की जाएगी इसमें उत्तीर्ण होने वाले अभियर्थी राज्य के विश्व विद्यालियों में सायक प्राध्यापक पद के पात्र माने जाएंगे यह निर्णे शिक्षा मंत्री सुनील कुमार की अध्यक्स्था में गुरुवार को हुई बिहार राज्य उच्चतर सिक्षा परिश्द की बैठक में लिया गया इस अवसर पर सिक्षा मंत्री सुनील कुमार ने बैठक में शामिल उच्छ सिक्षा निदेशक को निर्देश दिया कि बिहार पातरता परिक्षा बैठ का पाठे करम सलेवस अभी लंब तयार कराएं उन्होंने यह निर्देश भी दिया कि विश्व विद्यालियों में ओनलाइन परिक्षा लेने की विवस्था लागू करने को लेकर प्रस्ताव तयार करें ताकि उसे चरणबध तरीके से राजे के विश्व विद्यालियों में लागू करने की कार्यवाही की जा सके बैठक में राजे के विश्व विद्यालियों में चार वर्स ये बीएड पाठे करम शुरू करने पर भी सहमती दी गई कम से कम बैंक खाता रखें ये भी एक अपडेट आई रहा है साथ में इसको भी देखी ले कि कम से कम बैंक खाता होना चीज़ से क्या है कि सिक्षा मंत्री ने राजे उचतर सिक्षा परिसद से कहा कि विश्व विद्यालियों में बैंक खातों की संख्या बहुत अधिक है विश्व विद्यालियों को निर्देश दें कि कम से कम बैंक खाता रखें अब इसका विज्यापन जो रिलीज होना है उसका समय एक या दो दिन बताया जा रहा है जैसे ही इसका विज्यापन रिलीज होता है आपको हमारे ही चैनल पर देखने को मिल जाएगा सो पलीज बने रहेगा जो भी आप बैट की परीक्षा के लिए अपने आपको अर मानते हैं योग्य मानते हैं तो आप सायक प्रोफेसर की न्युक्ति के लिए आवेदन कर सकते हैं जिसके लिए आपको बिहार पात्रता परीक्षा का एक्जाम देना होगा जिसकी vacancy कितनी आएंगी अभी सुना है हमें information मिली है कि कितनी vacancy होंगी लेकिन जब तक official letter नहीं आ जाता उनको exact बता पाना मुझे नहीं लगता कि नयाय उचित होगा सबसे पहले जरूरी है कि official जो notice होता है वो release हो जाए and then उसके बाद हम आपको उसी के आधार पर बताएंगी कि कितनी vacancy है किस date से होगी किस पिरकार उसमें आप आवेदन कर सकेंगे बने रहेगा thank you and thanks for watching